श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव, जय महाकाल। मैं Pratibha sharma एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप सबको पता है कि बहुत ही पावन सा पर्व हमारा श्रावण मास चल रहा है और कल यानी कि एक अगस्त के दिन जो है श्रावण मास की प्रदोष की तिथि है दोस्तों। तो प्रदोष तो वैसे ही बहुत खास होती है और श्रावण मास में पड़ने वाली प्रदोष का बहुत ही महत्व होता है दोस्तों। तो इस प्रदोष पर आपको क्या करना है, कैसे करना है, छोटा सा उपाय मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बिल्कुल दो से तीन मिनट का वीडियो है, तो मुझे नहीं लगता कि इसको स्किप करने की ज़रूरत है। आप जस्ट पूरा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, बिना स्किप किए वीडियो में बहुत सरल सा उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आप भी चाहते हैं कि ये श्रावण मास समाप्त होने से पहले अंत तक आपकी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है, वो आखिरकार पूरी हो जाए। जी हाँ दोस्तों, मनोकामना पूर्ति के लिए यह उपाय है। अगर आप चाहते हैं कि यह श्रावण मास खत्म हो उसके पहले आपकी इच्छा पूर्ण हो जाए, तो आपको इस उपाय को अवश्य से करना चाहिए दोस्तों। बहुत ही सरल उपाय है। चलिए वीडियो में बताती हूँ कि इसमें क्या कुछ आपको चाहिए। आप सबको पता है कि महादेव को जो सबसे ज़्यादा प्रिय चीज़ है वह है चंदन, और चंदन में भी लाल चंदन दोस्तों। तो लाल चंदन आपको ले लेना है, है ना। और लाल चंदन को अगर आपके पास में लकड़ी वाला है तो उसको घिस करके एक कटोरी में ले लीजिएगा दोस्तों। और अगर आपके पास में पाउडर फॉर्म है तो उसको गीला करके क्या करेंगे, पेस्ट बना लेंगे। बस आपको लेना है एक कटोरी में लाल चंदन, चाहे वो घुला हुआ पेस्ट फॉर्म में हो या फिर आपने उसको पत्थर पे घिस करके बनाया है। लाल चंदन महादेव को अति प्रिय है, सबसे ज़्यादा प्रिय माना गया है दोस्तों। बस इस लाल चंदन को आपको कटोरी में लेना है और साथ ही साथ एक तांबे के पात्र में लेना है आपको जल, और पहुँच जाना है महादेव के मंदिर, महादेव के शिवलिंग के पास, शिवालय के पास। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर ध्यान रखेंगे, एक बहुत ज़रूरी चीज़ है कि वैसे तो जो शिवलिंग होता है वह सब तरफ से एक जैसा ही होता है, पर आप ध्यान रखिएगा कि आप जिस भी तरफ बैठे हैं, अर्थात शिवलिंग का जो भी हिस्सा आपके चेहरे की तरफ है, तो उस हिस्से को छोड़कर, उस हिस्से को छोड़कर आपको लाल चंदन का लेपन करना है बिल्कुल पीछे वाले हिस्से पर। आपके फेस के बिल्कुल पीछे वाले हिस्से पर आपको लाल चंदन का लेपन करना है दोस्तों। एक बार फिर से बता रही हूँ कि जितना हिस्सा महादेव के शिवलिंग का आपको सामने दिख रहा है अपने चेहरे की तरफ, उस हिस्से को छोड़कर उसके पीछे वाले हिस्से पर अपना हाथ आगे बढ़ाकर आपको पीछे वाले हिस्से पर लाल चंदन का अच्छे से लेपन कर देना है दोस्तों। और लेपन करने के पास पश्चात कुछ देर आप हाथ जोड़कर विनती कीजिए महादेव से, उनका ध्यान कीजिएगा और कुछ देर के बाद आपको उस चंदन को वहाँ से वापस अपनी कटोरी में उठा लेना है दोस्तों। और पूरा आराम से आप उस चंदन को वहाँ से उठा लीजिएगा। आप बैठे बैठे अपने हाथ को पीछे ले जा कर के धीरे से चंदन को पूरा समेट लीजिएगा। और उसके पश्चात जो आपके पास में एक लोटा जल है, ठीक है, वो एक लोटा जल जो है वो कुंदकेश्वर महादेव के नाम से महादेव को समर्पित कर दीजिए दोस्तों। बस इतना सा उपाय करना है आपको। इतना करने के बाद जो आपने चंदन कटोरी में वापस लिया है, जो उठाया है वहाँ से, उस चंदन को लेकर पहुँच जाएँगे कहाँ? बेलपत्र के पेड़ के नीचे। अगर बेलपत्र का वृक्ष आपके अपने घर में है तो आप इस उपाय को वहाँ पर भी कर सकते हैं, अर्थात जहाँ भी बेलपत्र का वृक्ष है वहाँ पहुँच जाइए दोस्तों। और उस चंदन से, उस लाल चंदन से आपको बेलपत्र के वृक्ष पर, हाँ दोस्तों, बेलपत्र की पत्तियों पर नहीं, बेलपत्र के वृक्ष पर जो उसका तना होता है उसके ऊपर आपको ओम का निशान बनाना है, उस पर आपको ओम लिखना है दोस्तों। और फिर हाथ जोड़कर महादेव से अपनी इच्छा, अपनी प्रार्थना, अपनी मनोकामना व्यक्त करनी है। यकीन मानिएगा दोस्तों कि इस छोटे से उपाय को अगर आप कर लेते हैं तो आपकी जो भी इच्छा है इस श्रावण मास के समाप्ति से पहले आपकी जो भी इच्छा है वह ज़रूर पूर्ण हो जाएगी। तो छोटा सा उपाय कोई भी कर सकता है, आप कीजिए, आपके परिवार से कोई भी करे दोस्तों। तो उम्मीद करती हूँ कि छोटा सा उपाय जो मैंने पूज्य गुरु जी की कथा से सुनकर आप सबके साथ शेयर किया है दोस्तों, आप सबको पसंद आएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा दोस्तों। और अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए मेरे साथ बने रहें। श्री शिवाय।